आज मैं अपना एक लॉन्ग टर्म रिव्यू शेयर करने वाला हूँ Realme Buds T300 का, क्योंकि इन बड्स को मैं पिछले 90 डेज या फिर 3 मंथ से कंटिन्यूअसली यूज़ कर रहा हूँ और आज के भी टाइम पर काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनका बजट 2500 रुपीज़ के आसपास होता है, वो एक बार realme T300 को जरूर देखते हैं। तो आज के टाइम पर क्या ये बड्स आपको लेने चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि मैं काफ़ी लंबे टाइम से इनको यूज़ कर रहा हूँ, तो आज आपको एक डिटेल में इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में भी बताऊंगा। सबसे पहले इन बड्स के हम डिज़ाइन, बिल्ड और जो कंफर्ट मिलता है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो पहली बात, ये जो बड्स है बहुत ही छोटे साइज में आते हैं। मेरे पास में व्हाइट कलर है तो ग्लॉसी फिनिश यहाँ पे मिलता है। और इनको जब ईयर्स में लगाते हो तो थोड़े टाइम बाद 15-20 मिनट बाद पता ही नहीं चलता कि आपने कोई बड्स लगाया है, क्योंकि इनका वेट सिर्फ 4.1 ग्राम है, तो काफ़ी हल्के हैं। अगर आप 5 से 6 घंटे कंटिन्यूअसली भी इनको पहन के रखते हो तो ईयर्स में पेन बिल्कुल भी नहीं होता। एक प्रैक्टिकल बात बताता हूँ, मैं दूसरे बड्स के साथ में ज़्यादा फेस किया हूँ। सपोज आप अपने बेड पे लेट के कोई गाने वगैरह सुन रहे हो, मूवीज देख रहे हो, और जब पिलो आपके ईयर्स पे आती है कुछ इस टाइप से, तो दूसरे बड्स में थोड़ा पेन होने लगता है उस पिलो के पुश की वजह से। जबकि इन बड्स में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि उनकी इनकी फिटिंग काफ़ी बढ़िया मिलती है, तो ये रिकमेंडेड है लंबे टाइम के लिए। बाकी अगर इसके केस को भी देखते हो तो काफ़ी छोटे और कॉम्पैक्ट साइज में आता है, इवन आपके पॉकेट वगैरह में इजिली फिट हो जाएगा। तो ओवरऑल मुझे यहाँ पे जो डिजाइन और बिल्ड है इस बड्स की बहुत ही बढ़िया लगी, खास करके ईयर्स में तो पेन बिल्कुल भी ये नहीं करते हैं। अगर यहाँ पे बैटरी बैकअप के बारे में बताऊं तो देखो ये थोड़ा सा सब्जेक्टिव मैटर है, क्योंकि डिपेंड करेगा आप कितने high volume ANC on off करके म्यूजिक सुन रहे हो। फिर भी आपको एक रफली बताता हूं, अगर इसका केस एक बार फुल चार्ज है तो लगभग से 35 टू 37 आवर का बैटरी लाइफ मिलेगा और इन बड्स में 6 टू 7 आवर का बैटरी लाइफ मिलेगा। तो यहाँ पे जो बैटरी लाइफ मिल रहा है इसके साइज के हिसाब से काफी ज्यादा सही है। आपको बेसिकली दूसरे तीसरे दिन एक बार इसको चार्ज करना पड़ेगा अगर बहुत ही हैवी यूज करोगे तो। और इसमें मिलता है ब्लूटूथ वर्जन 5.3 जो बिल्कुल लेटेस्ट आप बोल सकते हो, और इसकी कनेक्टिविटी काफी ज्यादा फास्ट है। जैसे इसके लिड को ओपन करोगे, बड्स को निकाल के ईयर्स तक लगाओगे, तब तक ये आपके फोन के साथ में कनेक्ट हो जाएंगे। तो, तो कनेक्टिविटी साइड से काफी अच्छा रिस्पॉन्स इन बड्स के साथ में मिलने वाला है। बाकी अगर इन बड्स को गेमिंग पर्पस के लिए देख रहे हो तो इसमें 50 मिली सेकंड की लो लेटेंसी मिल जाती है, तो गेमिंग वगैरह से बढ़िया हो जाती है। बीजीएमआई टाइप का कोई गेम प्ले करते हो तो उस केस में डिले वगैरह पता नहीं चलता है। हाँ, लेकिन अगर आप एक प्रोफेशनल गेमर हो तब मैं हमेशा से रिकमेंड करता हूँ कि वायर वाले ईयरफोन्स ही बेटर होते हैं, पर इनसे भी अगर आप 3-4 घंटे करके गेमिंग करोगे तब कोई इशू आपको होगा नहीं। वैसे आपको बताऊं, ये जो बड्स हैं ये realme link ऐप से कनेक्ट हो जाते हैं और ऐप में काफ़ी सारी डिटेलिंग और कस्टमाइजेशन मिलता है। जैसे होम स्क्रीन पर नॉइस कंट्रोल कर सकते हो, लाइक ANC और ट्रांसपेरेंसी और ऑफ के बीच में स्विच कर पाओगे। फिर यहाँ पर एक साउंड इफेक्ट मिलता है जहां पर 4 प्रीसेट्स मिलते हैं बाय डिफॉल्ट, और अपना कस्टमाइजेशन यहाँ पे भी कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग बना सकते हो। अब जो यहाँ पे प्रीसेट्स दिए गए हैं ये रियल लाइफ में आपको काम करते हुए दिखेंगे जब इनके बीच में स्विच करोगे। और फिर इसके बाद में एक मिलता है स्पेशल ऑडियो जो बिल्कुल यूजलेस है, ये सिर्फ मार्केटिंग पर्पस के लिए ब्रांड ने बहुत ज़्यादा इसका प्रमोशन किया था।
मैं इसको यूज़ करके देखा, मुझे यूजलेस लगा है। और लास्ट वीडियो में एक भाई ने कमेंट भी किया था कि स्पेशल ऑडियो जो है, उस स्पेशल ऑडियो वाला जब म्यूजिक सुनोगे या आप मूवीज़ देखोगे तभी उसका डिफरेंस पता चलेगा। तो मैं आपको बता दूं कि नेटफ्लिक्स पे काफ़ी सारे मूवीज़ और वेब सीरीज़ हैं जो स्पेशल ऑडियो के साथ में आती हैं, तो मैंने वहाँ पर भी बहुत बार ट्राई किया, पर यह फीचर मुझे बिल्कुल यूजलेस टाइप का लगा है। फिर और कुछ सेटिंग्स वगैरह मिल जाती हैं, गेम मोड में डायरेक्ट यहीं से जंप कर सकते हो। और बटन सेटिंग एक मिलती है जहाँ पर इन बड्स के टच कंट्रोल को आप सेट कर सकते हो, like double tap, triple tap, जो भी आपको करना हो। और थ्री डॉट पे करके यहाँ पे इसके कुछ सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह चेक कर सकते हो। तो ऐप में काफ़ी सारी डिटेलिंग मिलती है और ऐप बहुत अच्छे तरीके से कस्टमाइज है और परफेक्टली काम करता है। अब अगर इसके साउंड क्वालिटी के बारे में आपको बताऊं तो इसमें 12.4 mm के डायनेमिक ड्राइवर्स मिलते हैं और इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो वन ऑफ द बेस्ट मैं बोलना चाहूँगा जिस प्राइस में ये बड्स आते हैं, क्योंकि इसी प्राइसिंग में मैंने दूसरे ब्रांड्स के बड्स के साथ में कंपेयर करके देखा है, इसकी साउंड क्वालिटी सबसे बढ़िया मिलती है, क्योंकि यहाँ पे जो वोकल्स, इंस्ट्रूमेंट्स, ट्रेबल्स वगैरह है ये बहुत ही क्रिस्प एंड क्लियर मिलता है और इसमें डीपर बेस मिलता है। तो अगर आप बेस लवर हो तो इसकी साउंड क्वालिटी आपको पसंद आएगी, लाइक बेस वगैरह भी काफी बढ़िया मिल जाता है। तो साउंड क्वालिटी के मामले में ये बिल्कुल भी आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा, इतना मैं बोल सकता हूँ। और ये ANC के साथ में आता है, तो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन वाला फीचर इसमें मिलता है जो 30 डेसिबल्स तक की बैकग्राउंड नॉइस को रिड्यूस कर सकता है। तो लाइक अगर आप ट्रैफिक में हो तो उस वहां पे 30% के आसपास बैकग्राउंड नॉइस रिड्यूस कर देगा। और इंडोर में अगर कोई फैन या फिर टीवी वगैरह चल रही है तो उस केस में आपको बैकग्राउंड नॉइसेस सुनाई नहीं देगी। तो इसका ANC भी बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। और अगर इन बड्स को कॉलिंग पर्पस के लिए भी देख रहे हो तो इसमें क्वाड माइक्रोफोन का सेटअप है, यानी कि चार माइक्रोफोन्स दिए गए हैं जो नॉइस कैंसिलेशन टेक्नोलॉजी के साथ में आते हैं। तो अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हो वो इन्हीं tws के माइक्रोफोन से जा रही है। तो लाइक आप अगर फोन कॉल्स पे बात करोगे तो कुछ इस टाइप की ऑडियो जो है वो सामने वाले के पास में जाने वाली है। इसके अलावा ये बड्स IP55 रेटिंग के साथ में आते हैं, यानी कि स्वेट और डस्ट रेसिस्टेंट होने वाले हैं। एक्सीडेंटली कभी पानी के छींटे वगैरह गिर जाते हैं तो इशू बिल्कुल भी नहीं होगा। तो अभी काफी सारी तारीफ हो गई realme T300 buds की। अब कुछ कॉन्स के बारे में बताता हूँ। जनरली अभी इसमें मुझे दो मेजर कॉन्स नोटिस हुए हैं। पहला कॉन यह है, इसमें ड्यूअल डिवाइस कनेक्टिविटी वाला फीचर नहीं मिलता। लाइक ये एक टाइम पर एक ही डिवाइस के साथ में कनेक्ट रह सकता है। आज के टाइम पर जो सिमिलर प्राइस में दूसरे tws आते हैं उनमें ड्यूअल डिवाइस कनेक्टिविटी मिलती है और ड्यूअल डिवाइस कनेक्टिविटी मुझे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है, क्योंकि मेरे पास दो फ़ोन है तो मैं चाहता हूँ कि एक बड्स एक ही टाइम पर दोनों डिवाइसेस के साथ में कनेक्ट रहे। प्रैक्टिकली मुझे ड्यूअल डिवाइस कनेक्टिविटी इसमें बहुत ज़्यादा मिसिंग लगती है, एक बहुत बड़ा कॉन मैं बोलना चाहूँगा। दूसरा, इसमें इन ईयर डिडक्शन वाला फीचर भी नहीं मिलता जो इस प्राइसिंग में दूसरे ब्रांड्स ऑफर करते हैं। तो जनरली ये दो कॉन्स मुझे इस बड्स में लगे हैं। इसके अलावा ये मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। अब बात आती है कि क्या आपको खरीदना चाहिए realme T300। तो आज के टाइम पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर ये 2000 से लेकर 2200 के प्राइसिंग में आपको मिल जाता है और आपको ड्यूअल डिवाइस कनेक्टिविटी जो इसका एक मेन फीचर मिसिंग मैं बोलूंगा, अगर उसकी जरूरत नहीं है तो उस केस में 100% आज भी आप realme T300 को देख सकते हो, क्योंकि इसकी जो साउंड क्वालिटी, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी, जो ये कंफर्ट ऑफर करता है, माइक्रोफोन की क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी है। अगर आपका फिर भी कोई कंफ्यूजन क्वेरी हो इस बड्स को लेके तो कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगले वीडियो में।